दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपके बालों के लिए एक बहुत ही शानदार और स्पेशल तीन नुस्खे लेकर आए हैं। दोस्तों, बालों को लंबा, घना और काला बनाए रखने के लिए एक बहुत ही अच्छा स्पेशल नुस्खा तो हम ये बता रहे हैं और इसके बाद हम दो नुस्खे और आपको बताएंगे जो बहुत बालों के लिए बहुत ही शानदार और बहुत ही इफेक्टिव है। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि हमारे बाल घने और लंबे हो जाएं। अगर हमारे बाल घने और लंबे होंगे तो खूबसूरती की बात ही कुछ अलग होती है। हम सभी मार्केट से अपने बालों के लिए ढेर सारे प्रोडक्ट ले लेकर परेशान हो जाते हैं, लेकिन कोई भी चीज़ काम नहीं करती है और उन प्रोडक्ट्स में केमिकल होने के वजह से हमारे बालों को नुकसान हो जाता है। बाल लंबे होने की बजाय सफ़ेद होने लगते हैं और झड़ने लगते हैं, गंजेपन की नौबत आ जाती है, क्योंकि बाहर के जो प्रोडक्ट्स हैं, मार्केट के जो प्रोडक्ट्स हैं, उनमें केमिकल होता है। दोस्तों, तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आप अपने घर में ही नुस्खे बना सकते हैं अपने बालों के लिए और बालों को लंबा, घना और खूबसूरत बना सकते हैं। दोस्तों, आप एक मीडियम साइज का प्याज लें और उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सर या ग्राइंडर में महीन पीस लें, बारीक पीस लें और उसका रस निकाल लें। उसको पीस कर कपड़े में रख के और कपड़े को उसको प्रेस करके आप उसके सहायता से, कपड़े की सहायता से उसका रस निकाल सकते हैं। दोस्तों, उस रस में बालों को लंबा, घना और मजबूत बनाए रखने के बहुत सारे गुण होते हैं प्याज के रस में। दोस्तों, इसे आप अपने बालों की जड़ों में लगाएं और 10 मिनट तक, कम से कम 10 मिनट तक हल्के हाथ से बालों की जड़ों में मालिश करें और इसको भी लगाएं। और उसके बाद आप डेढ़ या दो घंटे के लिए आप इसको छोड़ दें ऐसे ही लगा हुआ, और उसके बाद आप अपने बालों को किसी अच्छे हर्बल शैम्पू से धो लें। दोस्तों, ऐसा कम से कम आप हफ्ते में तीन बार करेंगे तो नेचुरल तरीके से आपके बाल लंबे, घने और मजबूत बनेंगे। दोस्तों, एक तो ये तरीका है, हफ्ते में आप इसको तीन बार लगाएंगे तो आपके लगातार ऐसे ही बाल लंबे, घने और मजबूत काले बने रहेंगे। एक तो ये नुस्खा है। दूसरा नुस्खा हमारे पास ये है, यदि आप इस प्याज के नुस्खे को ना कर पाए तो हमारे पास दूसरा उपाय है।
एप्पल का सिरका, साइडर विनेगर भी बोलते हैं इसको, वो ले आएं और उसका आप घर में रखें और उसमें ज़रूरत के अनुसार आप चार या पाँच चम्मच लें और उसमें थोड़ा सा हल्का गुनगुना पानी मिलाएं और उस गुनगुने पानी से आप उसको अपने बालों की जड़ों में लगाएं। हल्के हाथ से मालिश भी करें, मसाज करें सिर की और उसके बाद कुछ देर इसको लगा रहने दें। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से भी आपके बाल लंबे, घने और लंबे समय तक काले बने रहेंगे। ये भी एक बहुत अच्छा नुस्खा है। दोस्तों, ये भी बालों के लिए बहुत ही कारगर नुस्खा है, बहुत ही गजब का काम करता है। आप इसको भी कुछ देर तक लगा कर छोड़ सकते हैं और उसके बाद अपने बालों को धो सकते हैं किसी हर्बल शैम्पू की सहायता से। तीसरा उपाय तीसरा उपाय ये है दोस्तों कि आप ज़रूरत के अनुसार एक या दो या तीन अंडे लें और उनको किसी मिक्सर की सहायता से उसको मिक्स कर लें, अच्छे से फैट लें, उसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसमें और कुछ भी ना मिलाएं। आप इसको बालों की जड़ों में लगाएं, ठीक है, और मालिश करें हल्के हाथ से। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से भी आप अपने बालों को गजब का और बहुत ही खूबसूरत, लंबा, घना और चमकदार बना सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। इस मास्क को भी, अंडे का जो मास्क है बालों के लिए, ये भी गजब का काम करता है। इसमें जो न्यूट्रिशियस वैल्यू है इसकी, वो हमारे बालों को मिलती है और जिसकी हेल्प से हमारे बाल लंबे, घने और मजबूत बने रहते हैं हमेशा के लिए। दोस्तों, इसको भी आप लगाएं, हल्के हाथ से मालिश करें और फिर एक घंटे तक आप इसको लगा छोड़ दें। उसके बाद आप अपने बालों को शैम्पू से, हर्बल शैम्पू से, आयुर्वेदिक शैम्पू से धो सकते हैं। इस तरह से ये आपको तीन नुस्खे हमने आज बताए हैं आपको इस वीडियो में। इसमें से जो भी आपको बेटर लगे, जो भी आप आसानी से कर पाएँ, वो नुस्खा इस्तेमाल करें। ये तीनों नुस्खे बालों के लिए, balon ko lamba करने के लिए, चमकदार बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए ये तीन नुस्खे काफ़ी हैं। ये बहुत ही अच्छे कमाल के नुस्खे हैं, आप इनको इस्तेमाल करें और इनका फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, हमारा यह उपाय, हमारी ये वीडियो और हमारे नुस्खे, हमें उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।